हेलो एवरीवन, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। आप सभी का स्वागत है आपके चैनल Kusum Family vlog में। तो आज मैं यहाँ रेसिपी से ही अपनी वीडियो शुरुआत कर रही हूँ। आप देख रहे होंगे यहाँ आपके साथ में काफ़ी पहली बार ही मतलब ये वाली रेसिपी शेयर कर रही हूँ। काफ़ी अच्छी और हेल्दी है। तो ये मैंने आलू फिंगर चिप्स के उसमें काट लिए हैं। जैसे हम लोग फिंगर चिप्स चिप्स बनाते हैं तो उनको मैंने फ्राई किया है। तेल में मैंने हल्की सी हल्दी और नमक डाल दिया था और इनको फ्राई करने के बाद में मैं आप बाहर निकाल लिया है मैंने। और आप देखना एक बहुत अच्छी सी रेसिपी बनेगी जिस मतलब आपकी ऑप्शन है कि अगर इस तरीके से फ्राई करना चाहो, इसमें थोड़ा सा अरारोट वगैरह डालो और कुरकुरी बन जाएँगी। लेकिन मैंने एकदम नमक और हल्दी डाल करके ही सिंपल ही करी है और तेल में मैंने उसमें से निकाल दिया था, थोड़ा सा तेल रह गया, उसमें जीरा डाल दिया है, प्याज डाली है और इनको अच्छे से भून लूँगी। जब तक कच्चापन प्याज का नहीं निकल जाएगा तब तक इसको अच्छे से मुझे भूनना है। उसके बाद में यहाँ पे मैंने हरी मिर्ची और टमाटर भी डाल दिए हैं। तो टमाटर मैंने एक छोटा ही साइज़ का लिया है, ज़्यादा बड़ा टमाटर नहीं लिया है। और उसके बाद में इसमें मैं मसाले ऐड कर दूँगी। हल्दी सी तो हल्दी तो थोड़ी सी आपको पीला पीला दिख रहा होगा क्योंकि जो तेल में मैंने हल्की सी हल्दी नमक डाले थे। और उसके बाद ये है देखिए अंकुरित मूंग, जो मैंने अंकुरित मूंग दाल मतलब इस टाइम पे तो मैं मार्केट से ही लेकर के आई हूँ, इसे अंकुरित हुई, घर पे मैंने नहीं किया, लेकिन पहले मैं हमेशा अंकुरित घर पे ही करती थी। और इनकी ये FOURITE DISH मतलब डिश थी, इनको बहुत ज़्यादा पसंद थी। गई है तो आप लोग भी आ जाइए, आप लोग भी खा लीजिए अंडे वगैरह के साथ। एवरीवन, राधे राधे। तो देखिए मैं हूँ किचन में और मेरी कुछ फ्रेंड हैं जिन्होंने मुझे कुछ कुछ किचन के बारे में पूछा था, तो मैंने कहा चलो किचन में रह के आज बता देती हूँ। तो सबसे पहला सवाल तो एक मेरी सब्सक्राइबर उन्होंने मुझे बोला था कि दीदी आप ना किचन में जो स्लैब है उसमें होल करा लीजिए, जो गैस का पाइप है उसको वहाँ से निकाल के ऐसे कर लीजिए। तो मैं आपको वही दिखाती हूँ क्योंकि मैंने वो काम क्यों नहीं करा रखा है। एक्चुअली गैस पाइपलाइन आने वाली थी जब से मैं इस घर में आई थी, दो हजार दो साल हो गए मतलब इस घर में मुझे, उस पे, उससे पहले मैं रेंट पे रहती थी, तो तब से काम चल रहा है रोड पे। तो उसमें क्या था कि जब पाइपलाइन आ जाएगी तो उसका सिस्टम देखिए मैं आपको बैक कैमरे से दिखाती हूँ, वो थोड़ा सा अलग है। इसमें यहाँ से देखिए ये वाला जो यहाँ पाइप लगेगा उसके बाद में इस तरीके से यहाँ आके गैस में फिट हो जाएगा ये। तो यही वजह है कि मैंने इसमें गैस पाइपलाइन नहीं लगवा, वो मतलब इसमें स्लैब में नहीं होल कराया हुआ है। तो मैं इनकी जब यहाँ से लगी जाएगी तो फिर क्यों कराऊं, इस वजह से, और कोई नहीं है। नहीं तो अगर ऐसा नहीं होता ना तो मैं करा लेती। और दूसरा कईयों ने कमेंट करके मुझे पूछा आपकी कढ़ाई दीदी इतनी क्यों चमकती है, आप किससे साफ करती है, प्लीज हमें बताएँ जरूर। देखिए मैं ऐसा कुछ नहीं है, उसे अलग से कुछ नहीं साफ करती हूँ। जो हमारे घर में विम जो रहता है मैं एक्सो यूज करती हूँ। वैसे जो विम रहता है ना हमारा बर्तन साफ करने का, मैं विम नहीं करती, एक्सो जो आता है उसको यूज़ करती हूँ। कैंटीन में बिम भी मिलता है, एक्सो भी मिलता है, लेकिन एक्सो का पैक जो आता है मुझे वो ज़्यादा अच्छा लगता है, वो पसंद है, उससे ही मैं बर्तन साफ़ करती हूँ। लेकिन सब्ज़ी बना के देखिए, आप सबको ही पता है, ऐसा नहीं है कि भाई सभी अपने घर का काम करती हैं, लेडीज़ हैं, खाना बनाती हैं। जो सब्ज़ी के चिकनाई के दाग होते हैं, लोहे का जूना जो आता है, उसी से ही मैं पहले थोड़ा रगड़ती हूँ उसको। उस बाद में जो हमारा जो दूसरा जूना है, जो बर्तन साफ़ करने का, पीछे से उससे घिस के अच्छे से, लेकिन थोड़ा टाइट हाथ से करती हूँ। तो सबने पूछा, नई कढ़ाई है तो नई नहीं है, पुरानी है लेकिन हाँ ऐसे करके ही साफ़ करती हूँ। तो आपको मैं बताऊँ, मुझे बर्तन जो काले हो जाते हैं, सच बताऊँ, मुझे पसंद नहीं आते वो। फिर ऐसा लगता है इसको फेंक ही दो। नहीं तो पहली बात तो मैं उसको काला और गंदा नहीं होने देती हूँ। जैसे मेरा कुकर है, चौदह साल हो गई है, जिसमें आप लोग देखते हैं मैं सब्ज़ी वगैरह बनाती हूँ। चौदह साल पुराना है, लेकिन मेरा कहीं से आपको गंदा नहीं मिलेगा। क्योंकि जब हम नई चीज़ यूज़ करना शुरू करते हैं ना, मैं तब से ही उसको उसी हिसाब से लेके चली आती हूँ साफ़ करके, जिससे कि फिर वो गंदगी या पीलापन कुछ भी कह लीजिए, वो नहीं जम पाता। यही रीजन कढ़ाई का और कुछ नहीं है। आप लोगों की तरह ही बर्तन साफ़ करती हूँ, कुछ ऐसा एक्स्ट्रा यूज़ नहीं करती। बस ये है कि नई से ही उसमें जमने की कोशिश मतलब यही रहती है कि मेरी कुछ जमे ना। अगर ईसु भी साफ़ करती है, करेगी, लेकिन बच्चा है, मुझे दिखेगी हल्का फुल्का रहेगा तो मैं दोबारा से खुद से कर देती हूँ। वो मेरे अंदर एक कहते ना, कुछ कीड़ा समझ लिए जो भी है, बस ये है राज और कुछ नहीं है। तो यहाँ पे देखिए ईसु लगा रही है पोछा। <laughs> आज ईसु ही मम्मी मैं लगा देती हूँ पोछा, क्योंकि मैं नहा ली थी, लड्डू गोपाल जी को नहवा दिया है, पूजा घर है जो, वहाँ पे मैंने पोछा पहले ही थोड़ा सा देर मतलब थोड़े से बीच में घुमा दिया था। उसके बाद पूजा वगैरह हो गई है मेरी, और बस यहाँ पे ईसु सारे घर में पोछा लगा लेगी। और वैसे भी पोछा तो हमारा ये खड़े होके लगाने वाला ये बैठने वाला नहीं है, इसे तो नहा करके भी बाद में कई बार ऐसा हो जाता है मुझे दोबारा भी लगाना पड़े तो घुमा देती हूँ। लेकिन ईसु ही यहाँ पोछा लगा रही थी, मैंने कि मैं किचन वगैरह अपना साफ़ कर लेती हूँ, तो मैंने थोड़ा सा ईसु का भी सूट करके दिखा दिया है आप लोगों को। और यहाँ पर ये मेरा जे बी एल है स्पीकर जो मैं ठीक होने के लिए दे के आई थी ना, वही मैं आपको दिखा रही थी। ये भाई ने दिया था छोटे वाले ने गिफ्ट ईशू के बर्थडे पे, तो ये बज रहा है इस टाइम पे, लेकिन आवाज़ नहीं सुना सकती हूँ मैं आपको। तो मैं आपको बता ही देना, मैं किचन साफ़ कर रही हूँ इधर, तो वही ये दोनों मम्मी बेटी मिल करके काम कर लेंगी तो जल्दी से फटाफट से हो जाएगा। उसने वहाँ पोछा लगा दिया, मैंने यहाँ पे किचन। और सच बताऊँ, किचन जब फैली रहती है उसके बाद में जब साफ़ करते हैं ना तो बहुत अच्छा लगता है। और यहाँ गाना चल रहा था ना, मैं वही गुनगुनाए जा रही हूँ गाना, क्योंकि अच्छा लगता है ना जब गाना वगैरह हम घर में चलाते हैं, और ज़्यादातर कान्हा जी के भजन ही चलते हैं। उधर मशीन भी लगा रखी है साथ में मैंने, क्योंकि कपड़े ऐसे रहता है आजकल तो थोड़े ही होते हैं मेरे और ईशू के। दूसरे तीसरे दिन मशीन ही लगा देती हूँ मैंने कि चलो तो उधर थोड़े से ही कपड़े थे, इधर मशीन में घुमा दिए, क्योंकि ठंड बहुत हो रखी है। हाथ से कपड़े धोने का आजकल बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा है। मौसम दो तीन दिन से और ज़्यादा ख़राब हो रहा है।
रह रह करके मतलब बादल से हुए जा रहे हैं, बारिश के जैसा सीज़न हो रहा है इस टाइम पे। फुल्की सी धूप निकलती है। तो इधर मैंने स्लैब वगैरह अच्छे से साफ़ कर दी है और वहाँ पे मैं अपने बर्तन वगैरह जो सुबह नाश्ते के वही सब कर रही हूँ। और देखिए सब गुनगुनाए जा रही है। जो मैंने रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर की है, बहुत हेल्दी और बहुत अच्छी है। साथ में अंडे उबाल करके और ब्रेड के साथ में, और मैंने जो आलू फ्राई किए थे वो बहुत अच्छा टेस्टी नाश्ता रहता है वो। तो मैंने नाश्ते में बनाया था, मेरे हस्बैंड को बहुत ज़्यादा पसंद था। उनके बाद में मैंने वो वाली रेसिपी पहली बार अब बनाई है। ईशू को बहुत लग रहा था, मम्मी बहुत टाइम हो गया, आपने नहीं बनाई। इनके सामने तो मतलब हफ़्ते में दो बार मेरे ज़रूर बनती थी और मूंग में घर पे ही अंकुरित करती थी मतलब भिगो के। फिर कपड़े में बाँध करके ऐसे लटका देती थी किसी कील वगैरह पे या दरवाजे में तो आराम से दूसरे दिन तक खूब अच्छे खासे अंकुर निकल जाते थे। तो बहुत अच्छा हेल्दी नाश्ता रहता है वो। तो यहाँ देखिए मेरी बातों में ही किचन हो गई साफ़ और आपको मैं दिखा रही थी एक बार किचन साफ़ होने के बाद अच्छी लगती है ना बार बार देखने का मन भी करता है तो किचन वगैरह साफ़ हो गई है। उसके बाद में फिर थोड़ा सा काम मेरा वैसा रह गया था, जो कपड़े वगैरह मैंने धोए थे ना, उन सबको ही मैंने कि समेट देती हूँ। यहाँ पे जैसे होता है ना दोपहर को हम लेट जाते हैं तो उसको ही सेट करके मैंने कि एक बार <clears throat> सारा घर दोबारा सेट कर देती हूँ, बच्चे आते हैं ट्यूशन वगैरह के। तो बस यहाँ पे दोपहर को थोड़ी देर लेट गई थी, अभी उठी हूँ तो यहाँ पे चद्दरें वगैरह हैं, कंबल है हमारा, सब सेट करूँगी, ये लीड वगैरह पड़ी हुई है क्योंकि हमारा तो वैसे भी काम आजकल यूट्यूब का ही है। तो बस ईशू को रहता है, मम्मी अपनी लीड लगाओ, सबकी वीडियो देख लो। तो बस यहाँ पे मैं सारे कपड़े वगैरह हैं जो भी मेरे सब फोल्ड करके रख दूँगी। ये वही कपड़े हैं जो सुबह मशीन लगा के धोए थे तो वही हो रहा था, धूप निकल रही है कभी कभी परछाई सी ऐसी ही आ रही है। आप लोगों के यहाँ कैसा मौसम हो रहा है प्लीज़ ज़रूर बताना, क्योंकि दो तीन दिन से बारिश का मौसम बता रखा है न्यूज़ में। तो सारे कपड़े फोल्ड हो गए, यहाँ पे रख दूँगी ईसू के कपड़े और बच्चों के। इस वाली अलमारी में ईसू के गन्नू पिंकू के रहते हैं, गन्नू पिंकू की एक पजामी थी उसको भी रख दिया है। मेरे और गीता के दूसरे वाले रूम में अलमारी है जो उसमें कपड़े रहते हैं। और मेरी अलमारी तो आजकल ऐसी हो रही है, सच बताऊँ सबके जो हाथ पड़े वही रख दो। तो यहाँ से अपने कपड़े ले जा करके और यहाँ कारपेट पे बाहर झाड़ के आऊँगी, थोड़ा धूल वगैरह मिट्टी सी हो रही है, क्योंकि घर में ना कोई आता है तो हम किसी से कह नहीं सकते कि सूज वगैरह बाहर निकालो। वो पहन के अंदर ही आ गए थे तो कारपेट पे हो गई है मिट्टी वगैरह। तो मैंने कि चलो थोड़ा सा ये सब साफ़ करके यहाँ से अच्छे से एक बार झाड़ू लगा दूँगी, क्योंकि शाम के टाइम में भी वैसे तो आजकल मैं इशू ज़्यादा गंदा कुछ होता नहीं है, रोज़ नहीं लगाती हूँ, लेकिन किसी किसी दिन थोड़ा सा हो जाता है। और आजकल तो वैसे भी शादियाँ चल रही हैं तो कार्ड वगैरह देने के लिए भाई सब लोगों को आना जाना लगा रहता है। और मेरी आदत है बाहर ही चप्पल जूते निकालने की, लेकिन बाकी के लोग जो आते हैं ना, मैं उनको नहीं बोल सकती हूँ। तो बस यहाँ फटाफट से ये काम कर लेती हूँ पहले। देखिए, ठंड तो बहुत हो रखी है, सच बताऊँ, रोज यही बोलेंगे आप कि पहले गर्मी गर्मी, अब ठंड ठंड, बहुत ज़्यादा ठंड हो रखी है। मेरे खांसी भी हो रखी है, लेकिन खांसी ना कभी कभी आती है आती है तो बहुत एकदम से ऐसा रहता है, पूरा टाइम खांसी खांसी रहेगी, कुछ देर के लिए चली जाएगी। तो मैंने आज आप लोगों के साथ में अलग से रेसिपी शेयर की है। मुझे पता है ज़्यादातर सभी लोगों को ये रेसिपी आती भी है, खाई भी है, लेकिन एक बार आप ना ऐसे ब्रेड वगैरह के साथ में खाना, जो लोग अंडे खाते हैं वो अंडे बॉईल करके खा सकते हैं, लेकिन बहुत लोग ऐसे हैं जो अंडे नहीं खाते हैं तो वो आप आलू ऐसे फ्राई करके उसके साथ खा सकते हैं। मेरे हस्बैंड की ये FOURITE DISH थी, सच बताऊँ, मेरा कुछ भी ऐसे उनके बाद बनाने का मन नहीं करता बिल्कुल भी, लेकिन ईशू को बहुत टाइम से लग रहा था मम्मी आप नहीं बनाती हो, तो फिर मैं मार्केट गई थी तो मुझे वहाँ पे पैकेट दिखाई दे गया था। मैंने कि चलो एक पैकेट ले लेती हूँ, ईशू भी खुश हो, खुश हो जाएगी। फिर उसको मैंने बना करके नाश्ता दिया है। तो आज का वीडियो तो यही था, कैसा लगा है ज़रूर बताएँ। और वैसे बैठे हैं, कंबल वगैरह सब यहाँ रखा हुआ है, आप देख ही रहे। आजकल रजाई बिस्तर सब ऐसे ही है, क्योंकि रजाइयाँ भी अब निकल जाएँगी, बहुत ज़्यादा ठंड शुरू हो गई है, मौसम खराब हो रहा है दो तीन दिन से, बहुत ठंडी ठंडी हवाएँ चल रही हैं। तो चलिए मिलूँगी कल नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। आप लोग अपना और बच्चों का खास करके ध्यान रखना, मौसम बदल रहा है, मैं वही बोलूँगी, छोटे बच्चों का बहुत रखना। और हाँ, छोटे बच्चों को ना मैं एक चीज और बताऊँगी, जैसे बहुत लोगों को पता भी है शायद और कुछ को नहीं अगर पता है तो उनके लिए भी कि जैसे अभी सर्दियाँ आ गई हैं तो छोटे बच्चे होते हैं, जैसे एक साल का, डेढ़ साल का, छह महीने के, बहुत बच्चों को सर्दियाँ लगती हैं इस टाइम पे और निमोनिया बनने का अक्सर चांस हो जाते हैं। तो आप जब भी बच्चे को नहलाएं, उसकी कमर की रीढ़ की हड्डी है, जो पैर के तलवे हैं, उसमें विक्स जरूर मल दें डेली का, हल्की सी, और सॉक्स पहना दें। आप देखना पूरी सर्दी बच्चे को बिल्कुल भी ठंड नहीं लगेगी और ना आपके बच्चे को निमोनिया बनेगा। ये मेरा खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस है जो मैं शेयर कर रही हूँ, क्योंकि मैंने ईशू के साथ में ऐसे किया था। दिसंबर का इसका जन्म है, आप सोचो पूरी जनवरी में ये मैंने इतनी बड़ी हो गई, कभी निमोनिया और बीमार नहीं पड़ने दिया, क्योंकि बस एक ही काम करती थी। हल्की सी विक्स इसकी कमर है, जो रीढ़ की हड्डी हमारी उसके ऊपर मलती थी और पैरों के तलुए में ज़रूर लगाती थी, जो बच्चे को हमेशा पैरों से जल्दी ठंड लगती है। तो चलिए आज का ज्ञान इतना ही था। मिलूँगी कल एक नए ज्ञान के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय टेक।